जै जोहार दमस्कार तैनिक 36 कर चैनल देख रहे हैं आप और 36 कर प्रदेश की आज की समस्त प्रमुग बड़ी खबरों की सुरुआत सरपथम आज की पहली पड़ी खबर के साथ 36 कर के विभिन गवर्मेंट कॉलेजों में एडमिसन के लिए मेरिट लिष्ट जारी होने की प्रक्रिया सुरू हो चुकी है साइन्स कॉलेज दुर्ग की बात करें जहां कट ओफ 86 फीसद गया बेकॉम में प्रवेश के लिए होड मच गई है खबर आ रही है कि दुर्ग जिले में टॉप गवर्मेंट कॉलेजों ने अपने यहां प्रवेश के लिए पहली मेरिट लिष्ट जारी कर दी है सूची से पता चलता है कि इस साल बेकॉम में प्रवेश के लिए खुब मारामारी है ऐसा पहली बार है जब बेकॉम के लिए दुर्ग साइन्स कॉलेज से अधिक कट ओफ दुर्ग गर्स कॉलेज का रहा क्या हो इसके लावा साइन्स कॉलेज की बात करें तो यहां बीकॉम 85 फीसद अंगों पर क्लोस हुआ वही गल्स कॉलेज में 94 फीसद अंग पर बीकॉम मिला जिन छात्रों का नाम फर्स्ट मेरिट लिष्ट में आया है उन्हें 20 से लेकर 27 जून के बीच कॉलेज पहुच करके एडमिसन कराने के लिए निलतेसित किया किया है और इस तोरान कोई छात्र अगर एडमिसन नहीं ले पाता है तो उसे फिर से आवितन करना होगा इसके बाद उसे दूसरी मेरिट लिष्ट से प्रवेस मिलने वाला है इसके लावब बात करें तो इस बार होम साइन्स में एडमिसन के लिए स्टूडेंस का रुचान कम देखने को मिल रहा है 36 गर में आदी पुरुस फिल्म बैंग हो सकती है मुख्यमंतरी भूपेस पगेल ने कहा कि हनुमान जी से बजरंग दल जैसे डायलोग बुलवाए गए है तरसल प्रभास और कृती सेनन स्टारर फिल्म आदी पुरुस में डायलोग्स को लेकर के देशभर में विवाद मचा हुआ है मुख्यमंतरी भूपेस पगेल ने फिल्म में पात्रों के चित्रन और डायलोग को लेकर आपती जताई है 36 गड़ में फिल्म को बैंड करने की बात कही जा रही है भूपेस पगेल ने कहा कि फिल्म में बजरंग बली से बजरंग दल वाले सब्द बुलवाए गए है बजरंग बली को एंगरी बर्ड के तौर पर दिखाया किया है फिलाल ये बयान मुख्यमंतरी भूपेस पगेल ने आधी पुरिस फिल्म के लेकर मचे पवाल को लेकर जारी किया दूर्क इर्वर्ष्टी में ब्यासी अंतीम के परिक्षा परिणाम घोसित हो चुके है जिनमें 69 फीसद स्टूटेंसी सफल हो पाए हैं बाकी अनुत्तीर हो गए हैं 10,977 परिक्षाल्थियों ने अपना पंजियन कराय हुआ था तरसल एक बड़ी खबर चौकाने वाली है जहां हेमचन यादव विस्विद्याले ने ब्यस्सी अंतीम वर्ष के नतीजे जारी कर दिये हैं और इस वर्ष पिछले साल की तुलना में तक्रीबन 20 फीसद कम छात्र छात्राओं को सफलता मिली है कई परिक्षार्थी पूरे सवालों के जवाब तक नहीं लिख पाए और कई लोगों ने लिखा है लेकिन पूछे गए सवालों के स्थान पर कोई और जवाब दिया गया है इसकी वज़े से परिक्षा में 69 फीसद ही छात्रों को सफलता मिल पाई है परिक्षा में सामिल होने के लिए तक्रीबन 10,977 परिक्षार्थियों ने पंजियन कराया था और इनमें 10,858 परिक्षार्थी सामिल हुए विबिन कार्णों की वज़े से 119 परिक्षार्थी परिक्षा में अनुपस्तित रहे जबकि परिक्षार्थियों में से 6472 परिक्षार्थी ही उत्तेड घोसित किये गए 1641 को पूरख की पातुरता मिली जबकि 2574 परिक्षार्थियों को डारेक्ट अनुटेड घोसित किया गया है इसके लाबा बात कहे तो परिक्षा के दुरान नकल करते हुए पकड़े गए 37 चात्र चात्राओं के परिक्षा परिडाम भी अभी फैसले नहीं किये गए है 36 गर्में भीसर गर्मी अभी पढ़ने वाली है और अभी लू चल रही है रायपूर सहित नौजिलों में ओरेंज अलर्ट लू के लिए जारी हुआ है आगामी 24 जून तक राजधानी में मौनसूल की एंट्री संभावित है 36 गर्में भीसर गर्मी के बीच कई सहरों में लू का अलर्ट जारी है मौसम एक ज्यानवी भाव की माने तो आने वाले कुछ दिनों तक मौसम में बदलाव के कोई भी आसार नहीं है उत्तर पश्चिमी गर्म हवाओं की वज़े से आननी वाले दो दिनों के लिए राइगर जानगिर चापा बलोता बाजार बिलासपूर मुंगेली राइपूर राजनान गाव दुर्ग और महा समुन जिले के लिए औरिंज अलर्ट जारी हुआ है यहां भीसर गर्मी के साथ लू चल सकती है राजधानी राइपूर समयत प्रदेश के लगभख सभी जिलों में सुबह से ही तेज गर्मी पड़ रही है तो पहर के वक्त घर से बाहर निकलना मुस्किल हो रहा है वही गर्म हवा के थबेडों की वज़े से लोगों का हाल बेहाल है दिन में जितनी गर्मी का एहसात हो रहा है राती भी उतनी गर्म होती नज़र आ रही है इसके लावब प्रदेश के सब से ठंडे इलाके में भी लू चल रही है 36 गर्में जल्दी एक देश एक नमबर प्लेट योजना सुरू होने बाली है और सडकों पर जल्दी बी एच सिरीज की गारियां दोडने वारी है 36 गर्में जल्दी एक देश एक नमबर प्लेट योजना के तहट भारस सीरीज यानि बी एच के वाहन की जल्दी ही सडकों पर खरीदी दिखाई देने वाली है परिवान विभागद्वारा इसका प्रसाफ राज सरकार को भेज दिया गया है आगामी कैबिनेट की बैठक में इसे रखा जाएगा इसकी स्विक्रिती मिलते ही नोटिफिकेशन करके टैक्स और नियमों का निर्धारण किया जाएगा विए स्रीज नंबर प्लेट वाली वाहक देजभर में मानने होगी और यह नंबर प्लेट सासके अर्ध सासके और विभेन प्राइवेट लमेटेट कमपनियों के करमचारियों और अधिकारियों को जारी किया जाएगा देजबर के विभिन राज्यों में स्थाना अंत्रण किये जाने पर उन्हें नंबर प्लेट नहीं बदलवाना पड़ेगा और स्वैम के उप्यों के लिए नई दो पहिया और चार पहिया वाहनों की खरीदी करने वालों पर बी ये सिरीज जाड़ी किया जाएगा वाहन की कुल कीमर का आठ से दस फीसद यहाँ पर टैक्स देना पड़ेगा और ये रासी दो वर्स के लिए मानने होगी इसके बाद उन्हें दो बारा सुल्क जमा करना पड़ेगा बतादी की सामाने नंबर प्लिट लेने पर परिवहन विभाग द्वारा 15 वर्स के लिए एकमुस्त रोड टैक्स देना पड़ता है पटवारियों की हर्टाल के साथ ही अधिकारी भी अपसूस्त होते नजरा रहे हैं राजसो न्यायलों में अपेंडिंसी 6014 के पार हो गई है और ये अकेले बिलासपुर जिले के आक्रे है दरसल पटवारियों ने अपनी मांगो को लेकर 15 मैं से अनिजित कालिन हर्टाल सुरू की थी हालकि हर्टाल अब समाप्त हो चुकी है लेकिन अब हर्टाल के कारण लोगों के काम नहीं हो पा रहे थे इस बीच राजसो न्यायलों में अधिकारी भी सुस्त हो गए लोग लगातार राजसो संबंदी तावेदन करते रहे और पटवारियों की हर्टाल के कारण अधिकारी भी काम को टालते रहे स्थितिया ये हो गई है कि जिले में कलेक्टर से लेकर के नायब तहसिलदार और नायब नायलों में अब बात करें तो 6,014 मामले लंबित हो गए हैं और इन मामलों में जनता से जुड़े नामांतरन, सिमांकन, खाता विभाजन, जमित, डायवर्जन के मामले की लंबी फैरिस्थ है इसके लाबा राजोस नायलों में जिन लोगों ने आवेदन लंबित हैं और वे लगातार अधिकारियों से संपर कर समस्या के नराकरण का जवाब मांगते रहे हैं लेकिन अधिकारी उन्हें यही बता कर चलता करते हैं कि पटवारी हटाल पर हैं 5000 से धिक आवेदन आने की संभावना है नेमेती करण के लिए अब सिर्फ एक ही महीना से इस है और इसके बाद ताबर तोर कारवाही आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है जिन लोगों ने बिना भवन अनुग्या लिए निर्मार करा लिया है और या फिर अनुग्या के विपरित मर्जी से मकान के सुरूप में परिवत्तन किया है तो उनका निमेती करण करवाने के लिए अब सिर्फ एक ही महीने का समय रह किया है एक साल की अबधी के लिए लागू किये गए निमिती करण योजना 14 जुलाई 2022 से सुरू हुई थी और ये 13 जुलाई 2023 तक जारी रहेगी और इसके बाद आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा अभी सासन लोगों को अपनी गलती सुधरवाने का उसर दे रहा है निगम प्रसासन भी बार-बार अपिल कर रहा है इसके बाद सकती से तोड़फोर की कारवाही हो सकती है विलाई निगम ने नेमिती करण के लिए अभी तक तकरीबन 3939 आवेदन आये हैं और इन में से 1035 प् आउन एंड कंट्री प्लानिंग के लिए प्रक्रियाधीन है निगम छेत्र में आवासिय वगैर आवासिय को मिलाकर कुल मिलाकर तकरीबन 5000 अनधिक रित निर्मार्च चेनित किये गए हैं खबर आ रही है 36 प्येसी में एको लेकर परिक्षा में कोई भी गरबड़ी नहीं है ये बाते प्येसी ने कहीं कॉंग्रिस निता और अफसरों के रिस्तेदार को नौकरी दिने के आरूप पर आखिरकार प्येसी ने अपनी चुप्पी तोड़ी है हेल्प लाइन नंबर भ भरतिया निकाली है इसे कुछ जगों पर सीधी भरती चल रही है तो कहीं व्यापम और सीजी प्येसी के जरिये परिक्षा ली जा रही है इन सब के बीच एक बड़ा दावा ये भी है कि लोग कोई पैसे इन नौकरियों में सेटिंग करवाने का दावा कर रहे हैं पिछले इस मामले पर सीजी पीएसी ने अपनी चुपी तोड़ दी है दूसरी तरफ पैसे लेकर नौकरी लगाने के नाम पर ठगी के मामले इतने बढ़ गये हैं कि रास्थानी की पुलिस को हेल्प लाइन नंबर जारी करना पड़ गया है प्रदेश का यूथ सोसल मीडिया पर ग से सूजना में आरोपो को पूरी तरीके से खंडित किया गया है संकराचारे ने कहा कि 36 कर में हिंदूों को अब क्रिष्चन बनाये जा रहा है कॉंग्रिस विधायक ने कहा कि हिंदू एक हो जाएं पार्टी बोली कि हम सम्विधान को मानते हैं ये उनके निजी विचार है दरसल राइपूर के रावा भाठा मैदान में आयोजीत किये गए धर्म सभा में संकराचारे निश्चलानन सरस्वती ने कहा कि 36 कर में सेवा के नाम पर हिंदूों को छल से क्रिष्चन बराने का अभियान जल रहा है कालिग्रम में पहुंची कॉंग्रिस विधायक अनिता योगेंद्र सर्मा ने कहा कि सवी हिंदू एक हो जाएंगे तो हिंदू राष्ट बना पाएंगे आप सबसे निवेदन कर रही हूं कि उसके बाद संकराचारे भगवान की जय हो कहकर अपनी बात खत्म की हिंदू राष्ट को लेकर पिछले कुछ समय से देश में काफी लं सर्मा हजारों की भीड में मंच से हिंदू राष्ट का समर्थन करती हुई दिख्ती पाई गई हैं मौका राइपूर के रावा भाठा में आयुजित संकराचारे निश्चलानन सरस्वती के इंक्यासिवे जन्म उत्सवका था जहां पर ये पहुची हुई थी और अब खबर आ रही है कि मौनसून सत्र में फैसला किया जाए दैनिक वेतन भोगी के स्रमिकों के निमिती करण को लेकर जिस बाबात इन्होंने पत्र रिखा है मुख्यमंत्री को इन्होंने पत्र में जाहिर किया है कि मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश की तर्ज प चने पत्र लिखा है जिसमें कहा गया है कि इस बार के मौनसून सत्र में दैनिक निक स्रमिक को स्थाइ और निमित किया जाएगा और जिस तरह से मध्य प्र०ेश और हिभाचल प्रदेश न राज्यों में दैनिक वेतन भोगी करम्चारियों को स्थाइ करन के के लिए वेतन विर्थी महंगाई भत्ता और अनुकंपा जैसे सुवेधाओं के लिए नियम बनाए गए हैं वहीं बात करें तो 30 अप्रेल 2023 तक हिमाचर प्रदेश की सरकार ने सभी दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को निमित करने का कारे किया है और मध्य प्रदेश की तर प्रसिक्षण में बीजेपी और आरेसेस की क्लास लगाई गई सीएम भूपेज बखेल पीसीसी अध्यक्ष मोहनबर काम समेट कई नेता इस कारेक्र में सामिल हुए राजसानी राइपूर में कॉंग्रस का प्रसिक्षण सेविर वियाईपी रोड के एकनेजी होटल में र प्रसिक्षण दे रहे निताओं ने बताया कि आप बीजेपी और आरेसेस जोटे इतिहास से लोगों को भ्रम फैलाते हैं और इसे काउंटर करने के लिए इनके इतिहास की जानकारी भी होनी चाहिए इसलिए सिविर में ये जानकारी दी गई आगामी चुनाव को लेकर कॉ प्रसिक्षण दिया जा सके खबर आ रही है बिलासपूर से जहां एक युवक भूत बन करके रहागेरों को डराने का एक प्रैंक वीडियो बनाये करता था समसान घाट के पास से आधी रात लोगों को डराते हुए इनका वीडियो जो है सोसल मीडिया पर खोग वायरल होता और अब पुलिस से बोले की प्रैंक वीडियो बनाता था दरसल बिलासपूर में डरामना वीडियो बनाकर वीयरल करने वाले ना बालिक Sपुन को पुलिस ने दभूच लिया है बं clause लड़के रहागीरों को डराने के लिए डराने वाले वेस में समसान घाट के पास से निक कॉलोनी स्थित समसान घाट और वेयर हाउस रोड में कुछ बदमास लड़के बूद बन करके निकलते हैं और लोगों को डराते हैं और शिकायत करताओं की सिकायत पर उन्होंने सोसल मीडिया पर वाइरल वीडियो को भी दिखाय था जिसके बाद पुलिस की टीम ने बदमास होते हुए एक वीडियो सोसल मीडिया पर खोब वाइरल हो रहा है ये वीडियो गुरुवार सुबा का है जहां विकास कंड के ग्राम चौबे बांधा बेल टुकरी देवरी इत्यादी गावों में भालू आने की खबर से छेत्र में दहसत फैल गई ग्रामिरो की सूचना व भालू को खदेढ़ना शुरू किया गया भालू वन विबाग की टीम को छकाते हुए ग्राम बेल टुकरी होते हुए दोपार एक बजे के आसपास ग्राम देवरी के खेतों से भाग निकला देवरी के खेतों में रौपा के लिए सिचाई हो जाने की कारण वन विबाग की आगे भालू को खदेर्णे में सफल नहीं हो पाई वही भालू को खदेर्णे के दुरान गावों के खेतों में दरजनों जंगली सूवर भी पाए गए यहां भालू के साथ सूवरों को भी खदेर्णे का प्रयास किया गया लेकिन ग्रामिट शेत्रों के खेत कलियान में अप पर कारेवाही होगी 20 पॉइंट पर गाइडलाइन जारी की गई है 36 करके पुलिस अधिकारियों और कर्मशारियों के लिए सोसल मीडिया के इस्तेमाल को लेकर एक गाइडलाइन जारी की गई है वी ते कुछ समय से कुछ पुलिस इंस्पेक्टर पत्नी के साथ बंदूग तो नहीं बना सकता है इस गाइडलाइन में एक दो नहीं बलकी सोसल मीडिया के इस्तेमाल को लेकर पूरे 20 पॉइंट तैयार किये गए है अंतिम खबर जहां बस्तर से पहुना बनकर के पहुचे सीएम हाउस जहां भेट मुलाकात में जिनके घर खाना खाया उनका अस्वागत भूपेश भगेल ने अपने घर बुलाकर के किया है मुखिमंतरी भूपेश भगेल प्रदेश वापी भेट मुलाकात कारिकरम में प्रदेश की विधान सभाव में बहुचकर लोगों से प्रतक्ष बुलाकात करते हैं और सास के योजनाओं के क्रियानवन की जमीनी स्थित भी जानते हैं और इस दोरान उन्होंने विधान सभा छेत्र के ही ग्रामिर परिवारों के साथ पारंपरिक भोजन भी किया हुआ था जिसको लेकर ग्रामिर परिवारों ने भी अपने घर मोखिमंतरी को पारंपरिक तरीके से स्वागत किया और भोजन के दोरान मोखिमंतर के घर से परिवार से बातचीत की और अब बीते दिन मुख्यमंत्री भूपेश बखेल मेजबान बनकर बस्तर संभाग के इनी ग्रामिट परिवारों को अपने घर दो पहर भोज़ पर आमंत्रित किया और सांधार महमान नवाजी की गई खेल दोस्तों खबरों के लगातार अपडेट रहने के लिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि प्रते दिन की महत्तपूर खबरें 36 गर समाचार बिनक्स रुकावट रोजाना हम आप तक पहुचा सके तो चैनल जरूर सब्सक्राइब जेगा